तो हेलो गाईज आथ सभी का स्वागत अगर फिर से पल्लो ब्लॉग्स पे और पिर आज हम आ चुके फटिलाइजर देख सकते हैं पीछे हमारे फटिलाइजर है और आज हम लोग एक और कार जो है वो रिविव करने वाले हैं और वो है यह सकार्पियो सकार्पियो एसेट है आज हम लोग में बात करेंगे इ disorders के ऑनवन में तो हम लोग रिविव करेंगे और पहले में एक वॉक आरांट देता हूं इसको गाडी की वोगरेंट देता हूं चारों तरफ मैं आपको दिखा देता हूं कि यह गाड़ी जो है कैसा है दिखने में और ब्लैक कलर की है पूरे तरीके से maintenance और बाइकी सब चीजितों के बारे में भी जो है सत्यम से पूछेंगे तो चलिए इस वीडियो करें को तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इसके बिल्ड क्वालिटी सबसे पहले सुरू करने से पहले हम पूझना चाते हैं कि किस यह में जो यह गाड़ी लिया गया था और कितना चल चुका है यह गाड़ी दो हजार सत्रे मॉडल की है यह सेट है उसमें सेकेंड टॉप थी और लगबग अभी एक लाख एक तीसा जार किलोमेटर हम गाड़ी से इस गाड़ी को चला चुके हैं एक लाख एक तीसा जार किलोमीटर चल चुका और काण सा है लगबग 5 साल हो गया यह बियो अब फिलाल बिग डैडी बोला गया है तो यह ही बिग डैडी एक्चिली गाड़ी का इंजन हम लोगों ने कम से कम 15-15 दिन का ट्रिप गया है यह गाड़ी लेकिन कभी कोई दिक्कत नहीं है गाड़ी कहीं से कुछ खराबी नहीं हुआ ना ही कभी धोखा दिया कहीं पर गाड करें तो इंजन से कोई प्राब्लम आस तक नहीं विए ना मैंने सिंगल रुपया इंजन पर खर्च किया है हां चिटबूट करके थोड़ा बहुत नटबुल्ट बढ़रा इदर दर हो जाते हैं तो वह तो खैर होता है लेकिन अभी मेजर प्राब्लम अभी तब काड़ी मे ससे लिए राइनके और इसको को करते हैं वाहे सबस्क्राइब अच्छी नहीं इसकी है तो शाहट बौ्ट teakta प्ले करता है तो इसका ब्लेडर क्यासा है तो यह बहुत अच्छी कॉल्टी है बस यही कॉन से आपको यह चीजे प्लास्टीक की मिल जाती है थोड़ा सा वी अगर आप नहीं समल के चलेंगे तो यह बढ़ जाती है यह चीजे प्लास्टीक की आपको यह चीज प्लास्टीक की दे देती है इसलिए आपको मजबूरी में यह चीज लगवाना पड़ेगा क्योंकि आपको पीछे से कोई भी आपके ठोक देगा तो आपका नुक्सान है अच्छाए दर्वाजा भी इसका आपको सुन सकते तर्माजा भी आपको मिलेगा यह सब थोड़ा सा सुधार करना पड़ेगा महींद्रा को जये इस पर थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा तो बिल्डिकरेचि इसका स्टार रेटिंग है इस्तार डेंग जलदी महींद्रा जो spraatas थार का भी कुछ दिन पहले कराया था तो फोर इस्टा रेटिंग के साथ थार जो है आया था अभी सकार्प्यू जो नहीं वाली आई है और इसका फेस्टलिफ भी जो है भी करवाया जाएगा तो उस समय देखेंगे क्या सीन है अब बात करते हैं इतना बड़ा बड़ा गाड अगर गाड़ी लेने जाता है तो सबसे पहले एवरेज के बारे में ही सोचता है तो हां उस उस एवरेज और इस गाड़ी की खूबी के हिसाब से यह उस जगह पर बहुत बैठती है क्योंकि यह गाड़ी अगर हम आफ ड्राइब भी कर रहे हैं अगर गाउं में चलना है य तो एवरेज में कोई दिक्कत नहीं है वीवी एवरेज में तो कोई दिक्कत नहीं 12-13-14 अभी इतना बड़ा गारी यह 200cc इंजन है तो जाहिड चीवात है 12-13 एवरेज काफी अच्छा एवरेज है और फॉर्चुनर का भी एवरेज इससे कम मिलता है लगबग उसका मिलता है 8-10 ऐसे मिलता है तो इसका एवरेज सही है अब बात करेंगे पीकप की गाड़ी चलाते समय पहले गेर पे जब उठाते हैं तो क्या होता है पीकप सही है क्या है परफॉर्फॉर्मेंस में गाड़ी स्टार्ट करते समय गाड़ी तो एक लाक एकती से चल चुकी है हमारी तो पीकप जो पहले की तरह नया की तरह तो है नहीं लेकिन हाँ आपको ये गाड़ी एक नंबर में बहुत सांदार पीकप पकड़ता था हाँ नया रहता था था अब लेकिन अब कम से कम हम लोगों को एक से दो गेर इंस्टेंट मतलब फोड़े दूर जाने के बाद इसा लगता है तो यह पर्सनल च्वाइस है लेकिन अगर देखा जाए तो इससे एक्स्टीरियर का व्यू जो है बहुत ही कातिलाना लगता है इसके दोनों जो है यह देख सकते दोनों इसका जो लैंब है बहुत ही बहुत ही अच्छा लगता है आपको आपका क्या कहना है लुकवाइज तो कहतो रहे हैं, यह गाड़ी बिग डैड़ी नाम ही इसलिए दिया गया है, कि लुकवाइज सेग्मेंट में, अपने सेग्मेंट में उस रेंज में लुकवाइज यह गाड़ी बहुत ही पतलब हाट गाड़ी कर सकते हैं, मतलब लोगों की पसंद है यह बाइंद्रा इसको आप चेंज भी करवा सकते हैं अपने हिसाब से वह तो इसके बाद पूरा जो लुक है आप तरीके से देख सकते हैं यह पहुत अच्छा तरीके से बनाया लुक फ्रेंट का लुक तो सही है लेकिन बैक का उतना मज़दार जो है लगता नहीं है थोड़ा स अब बैक में इसको चाहे तो महिंद्रा और अच्छे तरीके से कर सकता है अब बात करते हैं लोग इसके इंटीरियर की इंटीरियर में इस अब देखते हैं अब बाकी सब चीजें की डेस्मट और बाकी सब चीजें कैसी लगती हैं यहांकर आपको मैं दिखा दूर्ण बहुद तो सिंपल सोवर जो है डाशाओ जैंटा जो है इसमें कुछ एससेरी जो है डलवाया गया जैसे यह हम भू совсем तो आपको डिस्पलै वगरा नहीं मिलता दिस्पलै वगरा आपको पुरा यह नया भाया आने यह के लिए जिसके लिए टॉप मॉडल में आप 70,080 एक्स्टा देते हैं उसके इसको आप 12-15,000 रुपय में गाड़ी सेकेंड टॉप लेने के बाद आप उसको एक्स्टेंड कर सकते हैं अच्छा इसका इसका इंस्टुमेंट क्लस्टर है वो कुछ पुराने टाइप मॉडल का लगता ह आप क्योंकि 5 साल हो गया जो बाकी सब गाड़िया देख सते हैं 5 साल तक उनका इंस्टुमेंट ट्र जो बहुत ही अच्छा लगता है लेकिन इसका इंस्टुमेंट क्लस्टर जो बहुत ही नार्मल टाइप का दिया गया है और इसका डैस्वोड है जो थोड़ा मुझे रख दिया है उतना कोई खासियत नहीं है लेकिन महिंद्रा को इसमें अपडेट करने की ज़रूरत है थोड़ा सा देश्बूग भी स्मार्ट चाहिए और इसमें डेश्बूट में आपको बहुत यह दिखा दियें अब पीछे देखते हैं पीछे का सीट जो है वह कैसा हैं देख सकते हैं पीछे साहिए पीछे का सीट ऐसा ओप्षणाल था या सीन आप जब भी महिंद्रा में जाएंगे गाड़िया लेने तो आपको ओप्शन देंगे कि सर आपको गाड़ी 7-seater चाहिए कि 6-seater चाहिए या captain seat चाहिए या normal seat चाहिए तो हम लोगों ने captain seat का option चूच किया अचाहिए लेकिन इसमें एक प्राब्लम है ऐसी seat लेने में बैठने में तो अच्छा है लेकिन लगेज सबसे बड़ी प्राब्लम है लगेज। मैं आपको नहीं रख पाएंगे इस में लगेज dyspates एक दम का मैं आईए हम आपको तो पिठ्षे दिखाते हैं लगेज इस वह से क्योंकि आगे जो है वह सीट दे दिया गया है यह लगेज देखिए इसमें कहां कुछ रख पाएंगे तोड़ा सा जो जोला वोला टाइप है वह रख सकते हैं यह देख सकते हैं बाकी सब समान बंद होने के बाद पूरे पूरा बूटे श्पेस के लिए नहीं जाना जाता है अब दमदारी के लिए जब चलाते हैं उसका थड और चलाने पर जो रॉब आता है तो चलिए अब हम लोग बात करेंगे ड्राइब क्वालिटी की सस्पेंशन की और बाकी सब चीजों की तो वह बात करेंगे चलते चलते तो तो गाड़ी को स्टार्ट कर चूके हैं और गाड़ी को है इस गारी आदमी लेता है तो गाड़ी खुद भी इंपोर्टन चीज़ा है और आप कैसे अरामदायक श्राच सकते हैं इस चीज के लिए मेहिंद्रा आपको जो सीट दिया है बहुत comfort दिया है और comfort zone में आपको हर एक चीजे मिल जाएंगी steering आप adjust कर सकते हैं अपने इसाब से एक तो वैसे भी महिंदरा की steering उची होती है आपको चीजे जादा दिखती है अन मतलब छोटी SUV या अधर गाड़ियां कर सकते हैं इसका जो व्यू है यह आपको ज़्यादा दिखता है अगे का clearance ज्यादा है आप आई-टू-आई क्लिरेंस की बात करता हैं और यह आप इस चरींग और भी ज्यादा एज़ेश्ट कर सकते हैं और ड्राइब क्वालिटी की बात करें तो मैंने बताया या लेडी की पिकक के माले में ये गाड़ी बहुत ही अच्छी है और उसके बाद आप इस गाड़ी पर बहुत अच्छा रहता है और गाड़ी रोड पकड़ के चलती है बहुत बढ़े ड्राइब क्वालिटी यानि की गाड़ी की अच्छे लेकिन थोड़ा सा बाड़ी रोल जो फील होता है क्योंकि इसका जो बनाने का जो एरो डाइनमिक्स है वो ऐसा ही बनाया तो इस च्टेरिंग में थोड़ा बहुत वाइब्रेशन रहता है अब यह क्यों रहता है यह महिंद्रा ने अभी तक प्रताया नहीं है लेकिन मतलब देखिए गाड़ी दिरे चलती है तो थोड़ा बहुत वाइब्रेशन आपको इस मतलब गाड़ी में मिलेगा जो एसकार पर बात नहीं करेंगे स्टेरिंग फीडबेक हो गया साउंड सिस्टम का क्या सीन है साउंड सिस्टम में मतलब कितना साउंड दिया गया सांड क्या मतलब सीन है कितना मतलब बढ़ियां बचता है क्या यह बताईए साउंड सिस्टम की बात करें तो एक मतलब नार्मल हम लो कुछ ऐसा एड नहीं करवाया क्योंकि इसका साउंड सिस्टम जो है वह चार अलग-अलग साउंड दिया है आपको आगे के दोनों डोर पे दो साउंड दिख जाएंगे एक वहां आपको दिख जाएगा और एक आपको मेरे मतलब ड्राइबर सीट पे आपको दिख जाएगा और दो साउंड आपको पीछे के दोर में तिख जाएंगे तो जो आवाजे हैं वह चारो तरफ से दबी रती हैं और आपको पैसंजर मतलब जितने भी बैठे राते हैं आदमी जितने भी लोग बैठे राते हैं उन सबको अच्छा सुनने में फील होता है और साउंड की किसी भी तरीके से अज्जेस्ट कर सकते हैं जैसा कि इसका बात हो गया साउंड सिस्टम का बात हो गया यह जो है बाहर से लगवाया गया इसके बारे में तो लोग बात करी चुके है यह बाहर से लगवाया गया है अब हम लोग बात करेंगे कमफर्टेबलिल्टी में जो है suspension की भी बात आती है जब road पे highway पे चलती है तो suspension का क्या सीन है, suspension जो है वो tight है या कैसा suspension है इसका, actually इस गाड़ी को design ही किया गया है especially, मतलब rough and tough चलने के लिए, मतलब जब भी आप किसी से भी मुझे भी सुनेंगे तो महेंदरा की गाड़िया scarfy हो गई, bolero हो गई यह सब design की जाती है ताकि गाड़िया rough and tough use हो तो smooth suspension तो आपको मिलने से रहा तो गाड़ी कभी भी off-roading चलती है, तो आपको थोड़ा बहुत लचक के या body roll आपको बहुत जाता देखने को मिल सकता है, और गाड़ी highway पे चल नहीं है तो body roll कम रहेगा, लेकिन फिर भी आप कभी-कभी थोड़ा सा भी अगर आता है road हाट मतलब हाट चेन पहुच आता है road पे तो आपको body roll feel करना पड़ेगा, क्योंकि यह गाड़ी इसा दमदार बनाया गया है, ताकि यह up road हो सके, क्योंकि गाओं में यह गाड़ीयां जादे दोड़ती है, तो इस वज़ा से आपको body roll में दिखकत है इस गाड़ी में, जाहिर जी बात है, यह कोई आप देख सकते हैं, सामने क्रेटा चल रही है, तो क्रेटा से अगर आप चलते हैं, तो इस तरीके का आपको feel नहीं मिले है, क्योंकि वो थोड़ा सा एक्स्यूवी टाइप का गाड़ी है, यह बड़े टाइप में आ जाती है, यह गाड़ी थोड़ा सा नो महें टेगे, लेकिन अगर Howzing आप देगी लेकिन अगर 4 x 4 promised देगी तो थार की बिक्री जो पहुत कम हो जाएगी, इसकॉर्पी यो एंच जो है उसमें दिया गय, लेकिन अगर इस गाड़ी में जो है 4 x 4 देदे तो हमको नहीं लगता है कि थार की बिक्री जो है उतना हो पाएगी तो चलिये अब लोग बात करते हैं सब्सेंham अधितने पाल लिए हैं अब बात करते हैं मेंटेनेंस की मेंटेनेंस कोश्ट क्या मैं गार जाते हैं तो translates कोस्ट क्या पड़ता है अब गाड़ी रखने पड़ेगी तो फिर खर्चा भी तो ज़्यादा होना ही होना तो बात यह करते हैं मेरी गाड़ी का जो कलर है वह आपको पता ही है कि ब्लैक कलर है तो ब्लैक कलर होने के नाथे आपको मेंटेनस 50% अधिक बढ़ जाता है अगर आ थोड़ा सा भी स्क्रेच या थोड़ा सा भी दाग वह आपको जिखने लगेगा तो पिर उसको आपको साफ करना पॉलिस करवाना यह सब चीजे आपको करनी पड़ेंगे यह बात करते हैं सर्विस की तो आने नेवरेज महिंद्रा की गाड़ियां 10,000 पे सर्विस होती हैं 10 तो आप एक तरीके से कर लीजिए तो आपको जादा देना पड़ सकता है तो आने नेवरेज मैंने लगवाक 10 मारे सर्विस महिंद्रा एजन्सी में ही कर आई है मतलब आज तक मेरी गाड़ी एजन्सी में इस सर्विस होई है तो आप एक तरीके से कर लीजिए तो आपको 10 से 12,000 रुपया एक सर्विस में आपको खर्च करना पड़ सकता है मैक्सिमम किस सर्विस में जो सबसे ज़यादा पर्ड़ करना पड़ा था है आप मैक्सिमम की बात नहीं है यहां पैरलल पे करते हैं तो तो महिंदरा कमपनी वाले जो होते हैं वो मोबील दस एर क्लिमेटर पर चेंज नहीं करते हैं तो आप अगर पहले सर्विस में आगर आप मोबील चेंज करवा लेते हैं आपका 12 एर रुपय लग मंख खरचा आएगा और अगर दूसरे सर्विस पर जाते हैं 10 के बाद तो आपका 3-4 रुपय उसका बचेगा और फिर ये सब चीज़े आपको ले करके आपका 6-7 रुपया दुसरे सर्विस पड़ेगा तो आने ने वरेज 8-10 रुपया आपका एक सर्विस का आप मान लीजिए अच्छा अब हम लोग बात करेंगे प्रोस और कॉंस की लाश्टली मात मातर जो को जछह लगता है लगता है और हम दो आपसेग्षाम की आप Continue नहीं होती तो यह वाद करनी है तो सबसे पहली बात है यह गौण तो लगता है कि मतलब हाँ कोई गाड़ी आ रही है रोड प्रिजेंस इसका सांदार है कहीं जाती है काड़िया तो हाँ मतलब लोग कहते हैं कि कोई गाड़ी है और दूसरी बात यह है कि इसका जो ग्राउंड क्लिरेंस है आफ रोडिंग का वो सबसे बेटर है तो आप विलेज रूलर एजिया में इस गाड़ी को इसली चला सकते हैं कोई उसमें कोई प्राब्लम नहीं होगी और दो सबसे खराब चीजे आप इस गाड़ी के बारे में क्या बता सकते हैं दो सबसे प्लास्टिक का मिल जाता है तो आपको बहुत बचा के गाड़ी चलाना पड़ेगा कहीं आगे तचना हो जाया कहीं पीछे ना टच हो जाया तो वह प्लास्टिक का बंपर है उत्ता मजबूत है नहीं जा उसके बाद दूसरी सबसे खराब पर मिलते नहीं है और इस गाड़ी के पार्ट महांगे आते ही आते हैं तो दोस्तों यह रहा हम लोग का रिविव अब थोड़ा मैं चलता हूं ड्राइविंग सीट पर और ज्यादा नहीं मैं बस ड्राइव क्वालिटी इसी सब की बात करूंगा तो अभी मैं चलता हूं इस कैमरा देता हूं सत्यम को और उसके बाद मैं अपना बताता हूं क्योंकि आपको पता है कि मैं फोर्ड एको स्पोर्ट का ड्राइवर हूं और टाटा एल्ट्रोज का ड्राइवर हूं तो उसका सब चीज स्मूध चलता है और यह थोड़ा सा रोबस्ट गाड़ी है मतलब मैस दोस्तों गाडी यह स्टार्ट कर लिया स्टार्ट करने में कोई दिख्कत नहीं और यहां से पूरा जो व्याट right का मुझे दिख रहा है बाकी सब गाड़िएं में उतना नहीं दिख ता है लेकिन यहां पर दिख रहा है मुझे निकरे तरीके से बतलार देखने में तो तोण करक्त चलच जो है थोड़ा सा मुझे जो हाट लग रहा है क्योंकि पूर अंदर जो है है तो डीप है और वहा होने के क्टेरिंंग के स्प्सक्राइब डिजल गाड़ी में जैसा टेरिंग रहता है वैसा इसका है कोई दिख्कत नहीं है कि भी जो है नहीं नहीं जितने भी काड़िया आ रही है उसका जो तोड़ा सा स्मूध कर दे ला है लेकिन को जो है वो अपने श्टेरिंग प्वज़़से भी जाना जाता है और थोड़ा सा चलाने का जो फील जो है अगर थोड़ा से स्टेरिंग टाइट ना रहे तो फील जो है वो नहीं आएगा स्कार्पियो का बाकी रेस देने पर भाग रहेंगे बहुत अच्छे से कोई दिकत नहीं है एक लाक 31,000 km यह गाड़ी चल चुकी है तो ओवराल मैं कहूं इस गाड़ी को तो एकदम हैंड्स अप है मेड इन इंडिया गाड़ी है लोकल को वोकल कीजिए इस कारपियो फॉर्चुनर के बदले स्कारपियो लीजिए क्योंकि यह गाड़ी जह देस की गाड़ी है बाकी सब मुझे कोई दिकत नहीं है यह सामने कार्शन देख सकते हैं डेस्ट यह सब थोड़ा सा जो महें इस पर सुधार करें बाकि सब चीजों पर अपना सर्वीस पर सुधार करें बाकिष गाड़ी में कोई दखकत नहीं है तो दोस्तों यह रहा हम लोका experience इस गाड़ी का ओनर्स experience भी रहा फोड़ा सब वीडियो लं जा सकते हैं जो नहीं वाले स्कार्पीव आई है वह उस तरीके का लुक नहीं दे पारी है जिस तरीके का लुक जो है यह प्रोवाइड करती है और लोग मुल मुल के जो है वह देखते हैं तो यह जाहिर सी बात है वह प्रोवाइड करती है थोड़ा थोड़ा इसू है लेकिन सब्सक्राइब से आपके भाई को जो मोटिवेशन मलता है तब तक के लिए जैहिन वंदे मातरम